हेलो एवरिवान वेल्कम बेक तो यूर फेवरेट चैनल लीटा अकेडमी मैं मंगेश यादो आज आप सभी की सामने लाया हूँ एंगेलिस पिकिंग और लर्नेंग का सेशन लूर वन यसा कि आप सभी ने हमारी पिशली वीडियो में देखा था कि हम कुछ कोर्से स्टार करने वादे हैं इंग्लिस के लिए तो उसके कोर्से आज ने स्टार होते हैं। जो सबसे पहला कोर्स ता वो था टेंज तो आज से हम शुरुबात करने वाले हैं tense की तो सबसे बहले हम देखेंगे types of tense यहाँ पे 3 types of tense होते हैं सबको पता है present tense, past tense and future tense तो हम लोग एक एक tense को एक एक दीन एक एक session में करेंगे जिससे आप सभी को यह सारे के सारे tense समझ में बहुत ही आसानी होगी तो चलिए बिना धी तेरी के चलते हैं आज के session number one की तरफ तो आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पेहला tense से present tense उसी शुरुआत हो चुकी है हर tense के चार्ज सब टाइप होते हैं तो हम एक एक करके हर टाइप को पंढ़ना लें तो start करते हैं सबसे पहले टाइप से simple present tense इसकी आजनेटे क्या है आजने का मतलब होता है पैचानना हम कैसे पैचानने हैं कि जो वाक है जो sentence लिखा हुआ है वो किस टाइप का tense है तो उसे पैचानना के लिए हमें क्या देखना होगा जो भी वाक के लिखा है उसके अंतिम शब्द पर ध्यान देना होगा अगर वो शब्द ऐसे होता है ता है ती है ते हैं ता हूं ये सारे शब्द आते हैं तो इसका मतलब वो हवाक के simple present tense का है अब अगर हम लोग देखेंगे sentence formation के बारे में तो आस असे पहले आता है subject फिर वे main work का first form उसके बाद s और es और last में आता है object यहां पर एक बात का और जान देना होगा आपको अगर जो noun है वो similar है तो हम लोग यूज़ करेंगे he, she and it का he for male, she for female और अगर noun blular है तो उसके लिए उस करेंगे i, we, you and they का एक बात का और जान देना होगा आपको अगर singular noun है तो ही हम लोग sentence में e और es लगाएंगे otherwise e और es नहीं लेगा कुछ example यहां पर है, तीन example दियो है आप लोग देख सकते है पहला example बहुत स्कूल जाता है he goes to school तो यहां पर noun singular था तो देखी हम लोग गोग का जो first form लिखेंगे उसके लगाया है हमने ठीक है he goes to school second देखते है way cricket केलते है they play cricket यहां जो noun था हो क्या था plural था इसलिए हमने क्या किया s और es नहीं लगाया है third sentence देखते है वह खाना नहीं खाती है she does not eat a food यहां फिर से आप देख सकते हैं जो noun थो क्या था similar noun था इसलिए हमने es का use किया तो यहां पर simple sentence खतम होता है मैं आप सबसे यह कहना चाहूंगा कि पहले शुरुवात के दिनों में आप सिर्फ और सिर्फ sentence को identify करना सीखें उसके बाद ही sentence formation के लिए आगे जाएं तो आप जादा से जादा sentence ढूने लिखें और उसको identify करें अब चलिए बढ़ते हैं आगे तो अब यहां से start होता है Present Continuous Tense तो देखते हैं हम लोग present continuous tense को identify मतलब पैचाने के कैसे जिस वाद के अंद में रहा है रही है रहे है रहा हो यह चार सब्द आपने देखें यह चार सब्द जिस भी वाख के अंद में आएंगे आपको यह समझ आना है कि वह वाख क्या present continuous sentence का formation कैसे होगा पहले तो हम लिखेंगे subject उसके बाद is and r का use करेंगे उसके बाद main word का जो होगा first form use करेंगे उसमें ing लगाएंगे और last में object एक बाद का यहां ध्याने ना होगा यह special type है इसमें ing लगेगा ही लगेगा sentence के अंदर जो main word होगा उसके साथ ing लगा होगा तो इससे आपको इस sentence को पहचानने में क्या होगा आसानी होगा तो देखते हैं helping word components हैं यहाँ पे is, am और are तो is कभी उज़गा जब subject में he और she या तो it होगा am कभी उज़गा जब subject में I होगा और are कभी उज़गा जब subject में you, we और दे होगा कुछ example यहाँ पे हैं हम लोग example देखते हैं तो पहला example है वर्षा हो रही है it is rainy देखिए जो word है उसमें ing लगा है second देखते हैं ram बाजार जा रहा है ram is going to market देखो फिर से word go है go के साथ ing लगा है food साथ ही में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो is mr है उसका भी use हो रहा है start हुआ i से तो हम just i के बाद क्या लगाया am next देखते हैं sham नहीं खेल रहा है sham is not playing वापस से word के साथ ing जूड़ा हुआ है यहाँ पे जो नाम ने हो sham है मतलब male है singular है writing यहाँ पे राइटिंग जो right word है उसके साथ ing लगा हुआ है और last one क्या है तुम क्या कर रहे हो what are you doing do के साथ ing लगा हुआ है तो यह special case ध्यान रखना है आपको वा के साथ ing होगा तो इस प्रकार identify करते रहना है आप चलिए आगे बढ़ते हैं present perfect tense की तरब इसको हम लोग ऐसे identify करेंगे जिस वाक के अंत में चुका है, चुकी है, चुके है, चुका हूँ यह सब आए तो आपको समझ जाना है कि वो present perfect tense ही है जिसे कि मैं खाना खा चुका हूँ mobile charge हो चुकी है यह सारे sentence क्या है present perfect tense है तो sentence का formation कैसे होगा subject plus has या तो have plus main verb का third form plus object has कभी उस करना है जब कोई भी singular subject होगा और have कभी उस करना है जब कोई भी singular subject होगा इसका example देखते हैं सुर्य दो हो चुका है the sun has risen देखो sun अकेला है singular है तर अमने के उस किया has उस किया वह बजार जा चुकी है she has gone to market वह आपसे singular मतलब she आया तो हमने क्या उस किया has उस किया where picnic से आ चुके है they are have came from picnic they आया है आपे मतलब plural तो हमने has के ज़र्ण have उस किया इसी प्रतर के आगे की sentence भी है आप लोग पढ़ें और इसको identify करें इसी तरह के और वी sentence खोजें बुक में से या फिर English की बुक में से उसको लिखे identify करने की किस ताप का tense है तो ये होने के बाद आएए बढ़ते हैं आज के वीडियो के last tense की तरब तो चलिए शुरुआत करते हैं present perfect continuous tense की इसको हम कैसे पैचानेंगे identify कैसे करेंगे जिस वाकिके अंत में रहा है रही है रहे है रहा हो इसके साथ में time मतलब जो समय है उसको भी दिया जाए तो हमें पैचान जाना होगा कि हाँ ये जो tense है जो sentence है वो present perfect continuous tense है तो sentence formation कैसे होगा सबसे पहले शुरुबात होगी subject फिर has been या तो have been उसके साथ main work का first form plus ing since for object ठीक है since for यहाँ पर use होगा helping mark जो है has been किसके लिए use होगा similar और have been किसके लिए होगा plural for जो हमने यहाँ पर दिखा since या तो for मतलब since भी use होगता है for भी use होगता है तो for किसके लिए use होगा for specific period और time मतलब एक निश्चीत कालावादी जो निश्चीत समय होता है उसके लिए हम लोग for use करेंगे और जो अनिश्चीत है ठीक है from starting to unspecific time मतलब उसका time fix नहीं है unspecific है उसके लिए हम लोग since use करेंगे तो थोड़ा और written में जाने के लिए example देखते है first example क्या है वह यहां चार साल से रह रहा है he has been living here for four years यहाँ पर four years दिया था fix है कि चार साल सा ही रह रहा है इसलिए हमने क्या उस किया four अब next देखते हैं वे सुबर से काम कर रहा है they have been working since morning यहाँ पर हमने four use नहीं किया हमने since use किया because अभी तक काम कर रहे हैं कितने घंटी से काम कर रहे हैं वो नहीं पता हमने समय फिक्स नहीं है इनका सुबर से कर रहे हैं यह पता है but तीन घंटा, जार घंटा, पास घंटा कितना घंटा नहीं काम किया यह हमें नहीं पता है तो हम यहाँ उस करेंगे sing और अगर time fix पता होगा तो four similar था इसलिए has been pleasure हुआ तो have been तो इस प्रकार आज का tense का session था वो खतम होता है आज हमने चार्टर के tense पढ़े है ठीक है present tense में present indefinite, present continuous, present perfect और last पी present perfect continuous आशा करता हूँ आज का जो वीडियो है वो आप सभी को एकदम अच्छी तरह समझ जाया होगा तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक share किजिए ताकि उनको भी English सेखने में क्या हो सहता हो सके तो कीता केडमी जोरा शुरू किया गया इस English grammar and learning session को complete करने के लिए हमारे साथ बने रहिए चैनल को subscribe कर देजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए grammar को लेके तो वो आप तक असाने से पहुँच सके और आप घर बेटे हैं सारे English courses complete कर सके थांक्स तो वाचिंग